Hello friends, welcome to our KnowledgeGuruKajal channel. आज है 6 november, तो आज जो क्वेश्चन आए हैं वही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपको आज की इस वीडियो में प्रोवाइड किए गए हैं। तो ये वीडियो आपके एग्जाम के लिए होने वाली है बहुत ज़्यादा हेल्पफुल। तो गाइस बिल्कुल भी इस वीडियो को स्किप मत करना और आप इस वीडियो को लास्ट तक देखना। चलिए टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। आज की इस वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन है कि बूट स्ट्रैपिंग क्या है। तो ऑप्शन है cold boot, hot boot, both means दोनों, या फिर नन मीन्स इनमें से कोई नहीं। तो देखिए क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ट्रिपल सी के एग्जाम में से इनमें से एक क्वेश्चन बनता ही बनता है। तो आप यहाँ पे इसे थोड़ा डीपली से समझ लीजिए। बूट स्ट्रैपिंग तो गाइस ये होता है जब हम कंप्यूटर को स्टार्ट करते हैं ना, तो सॉफ्टवेयर जो होता है वो कंप्यूटर की मेमोरी में लोड होने लगता है। तो ये प्रक्रिया हमारी क्या कहलाती है, बूट स्ट्रैपिंग भी बोल सकते हो आप इसको, या फिर ये बोल सकते हो कि ये हमारी बूटिंग कहलाती है। अब ये बूटिंग जो है ये भी हमारी दो होती हैं, जैसे कि यहाँ पे एक कोल्ड और एक हॉट। कोल्ड जब हम कंप्यूटर को ऑन या ऑफ करते हैं तो ये हमारी कोल्ड बूटिंग कहलाती है। तो बूटिंग स्ट्रैपिंग जो है गाइज वो है हमारी कोल्ड बूट। ये तो हो गया इसका आंसर। और यदि ये पूछने लग जाए कि हॉट बूट क्या होता है, तो हॉट बूट के बारे में बता देती हूँ। जब हमारा कंप्यूटर जो है ना स्टार्ट होता है और उसमें सारे सॉफ्टवेयर जो है प्रोग्राम ओपन तो हो रही होती हैं लेकिन वो बंद नहीं होता, तो आप उसको रीस्टार्ट करते हो, मीन्स अल्टर कंट्रोल प्लस ये वाली की दबा देते हो और उसको डायरेक्टली बंद कर देते हो। ये जो बूटिंग कहलाती है ये कहलाती है हमारी हॉट बूट। ठीक है गाइज, नेक्स्ट है एच टी टी पी एस में एस का मतलब क्या है। तो ऑप्शन है सिक्योर, सोशल, सेफ या फिर सिस्टम। तो एच टी टी पी की फुल फॉर्म तो आपको पता ही होगी, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। लेकिन इसमें जो बाद में एस आया है इसका मतलब होता है गाइस सिक्योर। नेक्स्ट है भीम ऐप की शुरुआत किसके द्वारा की गई। तो ऑप्शन है N C P I, N P C I या भीम या फिर नन, मीन्स इनमें से कोई नहीं। तो भीम ऐप जो कि एक क्या है, मोबाइल ऐप है ऑनलाइन पेमेंट करने की, तो ये जो डेवलप हुई थी ये हुई थी एन पी सी आई के द्वारा, means national payment corporation of India. Next है साइकिल केस की शॉर्टकट कुंजी क्या होती है। तो ऑप्शन है shift plus F three, control plus F three, F three या फिर control shift plus F three. तो देखिए गाइस साइकिल केस मीन्स आपके टेक्स्ट को जो है तरह तरह के केस में चेंज करना, मीन्स जैसे कि कैप्स में, अपर में, टाइटल में, तो उसके लिए जो यूज़ करते हैं वो करते हैं शिफ्ट के साथ एफ थ्री। नेक्स्ट है ट्विटर में ट्रेंडिंग का क्या सिंबल होता है। तो ऑप्शन है H, at the rate, and या फिर डॉलर। तो अगर बात करें ट्रेंडिंग की, तो ट्रेंडिंग किसको बोलते हैं, जो ज़्यादा प्रचलित में हो या ज़्यादा चर्चा में हो। तो अगर आप ट्रेंडिंग में ट्रेंडिंग टॉपिक चाहते हैं तो यूज़ करते हैं एच का। ठीक है गाइज।
नेक्स्ट है शॉर्ट टाइम एक्सेस मेमोरी है। मिस क्वेश्चन में पूछा गया है कि वह कौन सी मेमोरी है जो कम समय में एक्सेस हो जाती है। तो ऑप्शन है फ्लोपी, रैम, कैश या फिर रोम। तो गाइस कैश मेमोरी एक ऐसी मेमोरी है जो एक्सेस करने में क्या लेती है, सबसे कम समय लेती है। नेक्स्ट है full form of P to P, means P to P की फुल फॉर्म पूछी गई है। तो ऑप्शन है P peer to peer, public to public, point to point या फिर नन, मीन्स इनमें से कोई नहीं। तो पी टू पी जो कि क्या है, एक नेटवर्क है, तो इसकी फुल फॉर्म होती है पीयर टू पीयर। नेक्स्ट है निम्न में से इंस्टाग्राम पर क्या मिलता है? तो ऑप्शन है डॉक्यूमेंट, टेक्स्ट, फोटो या फिर नन, मीन्स इनमें से कोई नहीं। तो गाइस इंस्टाग्राम जो कि आपकी जैसे कि एफ बी, व्हाट्सअप, इन सब की तरह क्या एक सोशल मीडिया ऐप है, तो इस पर क्या मिलेंगे, फ़ोटो मिलते हैं, क्योंकि डॉक्यूमेंट, टेक्स्ट ये दोनों तो आपके वर्ड में मिलते हैं। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा वेब सर्च इंजन माइक्रोसॉफ्ट द्वारा विकसित किया गया? तो ऑप्शन है याहू, अल्टाविस्टा, गूगल या फिर बिंग। तो गाइज ये सारे ही क्या है, ये सारे ही सर्च इंजन है, लेकिन यहाँ पर पूछा गया है कि माइक्रोसॉफ्ट द्वारा कौन सा विकसित था, तो माइक्रोसॉफ्ट द्वारा जो विकसित था वो था बिंग। नेक्स्ट है जीमेल में अटैचमेंट फाइल का अधिकतम साइज कितना होता है? तो ऑप्शन है दस एम बी, पंद्रह एम बी, बीस एम बी या फिर पच्चीस एम बी। तो जीमेल, ठीक है, जीमेल में पूछा गया है अधिकतम साइज, तो जो कि होता है पच्चीस एम बी, मीन्स हम इसमें पच्चीस एम बी तक अपनी फाइल अटैच कर सकते हैं। नेक्स्ट है लिब्रा ऑफिस राइटर में की एम्फेसिस कमांड किस मेन्यू में मिलती है? तो ऑप्शन है फाइल, स्टाइल, इंसर्ट या फिर नन। तो गाइस देखिए एम्फेसिस कमांड कौन सी होती है, जैसे कि आपकी हो गई बोल्ड या फिर हो गई इटैलिक, ये क्या ये एक एम्फेसिस ही तो कमांड है, तो ये मिलती है स्टाइल मेन्यू में। नेक्स्ट है यू आई डी ए आई का पूर्ण रूप क्या है? तो ऑप्शन है unique identification authority of India, unique identity authority of India, useful identification authority of India या फिर unique identification authentication of India. तो यू आई डी ए आई क्या है, ये एक आधार कार्ड की एक क्या है, वेबसाइट है, जिसमें अंक तो डिजिटल अंक बारह अंक होती हैं और इसकी फुल फॉर्म होती है unique identification authority of India. Next है आरटीजीएस में मैक्सिमम लिमिट कितना है? तो ऑप्शन है दो लाख, पाँच लाख, दस लाख या फिर नो लिमिट, मीन्स कोई सीमा ही नहीं है। तो आरटीजीएस जिसके द्वारा ऑनलाइन मनी ट्रांसफ़र की जाती है, तो इसमें वैसे तो दो लाख रुपए ट्रांसफ़र किए जाते हैं, लेकिन यहाँ पर जो पूछा गया वो पूछा गया है मैक्सिमम लिमिट, तो मैक्सिमम लिमिट इसकी कुछ भी नहीं होती गाइज, इसलिए यहाँ पर आंसर है नो लिमिट मीन्स कोई सीमा ही नहीं है। नेक्स्ट है फायरवॉल क्या है? तो ऑप्शन है कंप्यूटर को नुकसान पहुंचाता है, कंप्यूटर की सुरक्षा करता है, एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, या फिर all of the above means उपयुक्त सभी है। अगर आप नाम देखें तो फायर आग और वॉल दीवार मीन्स एक आग की दीवार। तो ये क्या करता है गाइस, ये एक नेटवर्क सिक्योरिटी है जो कि क्या करती है, कंप्यूटर की सुरक्षा करती है। नेक्स्ट है R M D I R command का क्या मतलब है? तो ऑप्शन है यह सिर्फ एम्प्टी डायरेक्टरी को रिमूव करती है, यह सभी प्रकार की डायरेक्टरी को रिमूव कर देती है, यह सिर्फ उसी डायरेक्टरी को रिमूव करती है जो खाली ना हो, या फिर नन, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर देखिए दिया गया है आर एम डी आई आर। तो लिनक्स में गाइस इस कमांड का जो यूज़ होता है यह केवल एम्प्टी डायरेक्टरी को ही रिमूव करती है, ना कि फाइल को। ठीक है गाइस। नेक्स्ट है ईमेल में मुख्य कंटेंट कहाँ होता है? तो ऑप्शन है बॉडी में, सब्जेक्ट में, डबल सी सी में, या फिर बी सी सी में। तो जब आप ईमेल में क्या करते हो, किसी को क्या करते हो, मैसेज कर रहे हो, तो ये मैसेज जो जाती है वो संदेश में तो जाती है, जैसे हाय है, हेलो है, तो ये कहलाया जाता है गाइस बॉडी। ठीक है। नेक्स्ट है यदि आपका दस्तावेज 200% से अधिक है तो वर्किंग क्षेत्र पर कितना स्क्रॉल बार दिखाई दे सकता है? तो ऑप्शन है 1, 2, 3 या 4। तो देखिए 200% पे दिखाई देगा गाइस 2। बहुत ही सिंपल है, अगर आ जाए 100% तो दिखाई देगा 1, और यदि आ जाए 300% तो दिखाई देगा 3। ठीक है गाइस। नेक्स्ट है लिब्रा ऑफिस में इंसर्ट पेज ब्रेक की शॉर्टकट की क्या है? तो ऑप्शन है कंट्रोल के साथ एंटर, शिफ्ट के साथ एंटर, कंट्रोल प्लस एल्टर या फिर नन मीन्स इनमें से कोई नहीं। तो पेज ब्रेक मीन्स एक पेज को दो भागों में तोड़ना, तो इसके लिए यूज़ करते हैं कंट्रोल के साथ एंटर। नेक्स्ट है सर्वाधिक शाखा वाला बैंक कौन सा है? तो ऑप्शन है S B I, R N B, B O B या फिर आर बी आई। तो सबसे ज़्यादा शाखा किसकी है बैंक की? वो है गाइस एस बी आई की। और आज की इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है कि आप विजार्ड सब मेन्यू को कहां कहां पर ढूंढ सकते हैं? तो ऑप्शन है काल्क में, डाटाबेस में, राइटर में या फिर all of the above means उपयुक्त सभी में। तो ये विजार्ड सब मेन्यू का जो ऑप्शन होता है गाइस वो इन सभी में होता है, इसलिए यहाँ पर ये उपयुक्त सभी करेक्ट आंसर हो गया। तो गाइस आज के थे ये वो 20 क्वेश्चंस जो मैंने आपको प्रोवाइड किए। आई होप आपके लिए ये हेल्पफुल रहे होंगे। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो ना तो वीडियो को कर देना लाइक, अगर हो आप चैनल पर नए तो कर देना चैनल को सब्सक्राइब। फिर मिलेंगे गाइज आपसे करेक्ट 8 बजे। अभी के लिए good bye, take care guys and thank you for watching this video.